नमस्कार दोस्तों, मैं भुवनेश्वर ब्लेसिंग टीम से रूमा, जनत सरे और Samuel Shem द्वारा लिखित किताब the Buddha's wife, the path of awakening together के तीसवें अध्याय यानी कि पार्ट वन के आखिरी अध्याय के बारे में चर्चा करती हूँ। तो चलिए इसकी शुरुआत करते हैं। यशोधरा जी चुपचाप एक कोने में बैठकर प्रजापति जी की आँखों को देख रही थी। प्रजापति जी अपनी आँखों को बंद कर रही थी, खोल रही थी। अपने मृत्यु की सैया पे अपने आखिरी समय पे थी और देखते ही देखते वो मृत्यु को प्राप्त हो जाती हैं, अमर हो जाती हैं। यशोधरा जी फिर से अपने दर्द से भर जाती हैं उन्हें देखकर, उस अंधकार में चली जाती हैं और फिर से अकेलेपन और दुख से भर जाती हैं। प्रजापति जी की मृत्यु के बाद उनके मृत शरीर को लेकर यशोधरा जी और उस मठ की सारी मठवासिनी सन्यासिनी उन्हें महल में लेके जाती हैं, जहाँ उनका अंतिम संस्कार किया जाएगा राजा शुद्धोधन द्वारा। महल में सारी कर्मठ की जाएगी राजा शुद्धोधन द्वारा और प्रजापति जी के शरीर को पाँच तत्व में विलीन कर दिया जाएगा। सभी बहुत दुखी थे प्रजापति जी की मृत्यु से। इतनी महान महिला जो प्रबोध हो चुकी थी और जिन्हें बुद्ध ने हमेशा से आश्रय दिया एक महिला होते हुए भी। जब ये सब कर्मठ पूरा हो जाएगा तब सारी महिलाएँ जो नई जुड़ने वाली थी भिक्षुनी के संग में बड़े प्यार से जुड़ जाएँगी उस संघ में। यशोधरा जी लेकिन पहले ही बता देती हैं कि अब वो वापस उस समुदाय में नहीं जाएँगी और बुद्ध के शिक्षण को नहीं अपनाएँगी। अब वो अपने आप को, अपनी पूरी कहानी को किसी की अधीन नहीं बनाएँगी। वे अपने विचारों को मान्यता देंगी पूरी सच्चाई के साथ, एक नई राह ढूंढेंगी अपने जीवन के लिए जिसमें रोशनी होगी, उनकी अपनी शिक्षण होगी, अपनी बुद्धि होगी। यशोधरा जी के लिए अत्यंत ही दुखद था जब वो सोचती हैं, देखती हैं कि कैसे वो सब कुछ त्याग करके, वे कैसे विभाजित होके सब कुछ छोड़ के बुद्ध के शिक्षण के अनुसार आगे बढ़ चुकी थी, जीने के लिए अपरिवर्तनीय रूप से जुड़ चुकी थी। लेकिन फिर भी उनके शब्द दोनों ही बहुत दुखी करते थे और हमेशा से प्रेरित भी करते थे। फिर दोनों नौसिखी भिक्षुनी वापस लौट जाती हैं बुद्ध के संग में, लेकिन किस्सा गौतमी और नायला वहीं रह जाती हैं यशोधरा जी के साथ, उनकी पुरानी मित्र उनके साथ रुक जाती हैं। राजा शुद्धोधन आमंत्रित करते हैं यशोधरा जी को वापस महल में रहने के लिए। यशोधरा जी का कहना था कि राजा शुद्धोधन की अब तबीयत ठीक नहीं रहती है, वे बहुत दुखी हो चुके थे रानी प्रजापति जी के गुजर जाने से और अपने बेटे और पौत्र के महल में नहीं रहने से। वे काफ़ी दुखी रहते थे। यशोधरा जी मान जाती हैं राजा के साथ रहने के लिए, लेकिन महल में नहीं। वे चाहती थी कि उनका आश्रय उस उपवन में बने, जहाँ जो राह ढूंढा था, एक स्रोत था इतने सारे दुखों का, लेकिन आशाजनक भी था और जन्म देता था रिश्तों या सही संबंधों के मार्ग को। ये सुन के राजा तुरंत हामी भर देते हैं और कहते हैं, हम आपके लिए एक भव्य मंदिर बनाएँगे। यशोधरा जी तुरंत मना कर देती हैं भव्य मंदिर के लिए, क्योंकि उन्हें एक आश्रय चाहिए, एक कुटिया चाहिए, एक सामान्य कुटिया जहाँ वो अपना ध्यान कर सकें, जैसे कि गिलहरी के उपवन की तरह, जहाँ वो ध्यान करें और सभी को ध्यान सिखा सकें, उनके साथ उनकी जागरूकता की मार्ग में सब कोई जुड़ सकें, उनके शिक्षण को अपना सके, ग्रहण कर सकें। वे उन लोगों को सिखाना चाहती थी जो उनके साथ जुड़ना चाहते थे, सीखना चाहते थे। यशोधरा जी का मानना था कि वो ना ही किसी को हुक्म देंगी, ना ही कोई आज्ञा देंगी, बल्कि उनका अपना प्रेरणा होगा उनके साथ जुड़ने का, अपनी आध्यात्मिक स्रोत्रता होगी। ये उनका भी अपना आध्यात्मिक मार्ग होगा जो उनके साथ जुड़ना चाहते हैं। राजा शुद्धोधन मुस्कुराते हैं यशोधरा जी के लिए फिर से उनके अपने घर को लेके। प्रजापति जी की मृत्यु यशोधरा जी को बहुत ही मजबूत कर दिया था और उनकी चेतना का स्तर बहुत बढ़ गया था। यशोधरा जी को ये पता था कि अब वो कुछ भी नहीं चाहेंगी किसी से, चाहे वो सिद्धार्थ ही क्यों ना हो, ना ही किसी और गुरु को पकड़ेंगी शिक्षण के लिए, चाहे वो जागृत ही क्यों ना हो बुद्ध की तरह। यशोधरा जी के लिए हमेशा से ये लगता था कि कैसे बुद्ध ने अपने मार्ग को आगे बढ़ने के लिए, मार्ग में बढ़ने के लिए वह अपना हमेशा द्वार बंद करके रखे थे, क्योंकि उनके शिक्षण को जुड़, शिक्षण से जुड़ने के लिए उनका ये मानना था कि सभी कुछ को त्याग करना होगा, हर रिश्ता, नाता, घर, सब कुछ का त्याग करना होगा, और इसीलिए उन्होंने उस द्वार को बंद रखा था। सब कुछ जो छोड़ेगा वही उनके साथ जोड़ेगा। लेकिन यशोधरा जी अपनी सभा में हर किसी के लिए अपना द्वार को खुला रखी थी, चाहे वो परिवार के साथ जुड़ा हो या अपने आप को सब चीज़ से छोड़ के उनके साथ जुड़े। उनके लिए कोई भी ऐसा नहीं था कि आपको सब कुछ ऐसे करना है।
यशोधरा जी के साथ नायला और किस्सा गौतमी रहती थीं। बाकी सब महिलाएँ वहाँ से आते थे, जाते थे, उनके ध्यान के साथ जुड़ते थे, ध्यान किया करते थे। चन्ना भी आते थे उस उपवन में। एक घेरे में बैठ के सभी नीचे बैठ के ध्यान किया करते थे, ज़मीन पे बैठ के। और उनके शिक्षण को, आध्यात्मिक ज्ञान को, उनकी शांति की खोज में सब जुड़ जाते थे। यशोधरा जी की उपस्थिति और जागरूकता में काफ़ी वृद्धि हो चुकी थी, क्योंकि वे सभी बहुत ही गहराई से सभी को सुनती थीं, ध्यान से सुनती थीं, समझती थीं और साफ साफ समझाती थीं और ज़्यादा सिखाती थीं। संबंध में जागरूकता की वृद्धि के बारे में उस पल की ज़रूरत थी जब लोग बहुत ही व्याकुल रहते थे, अशांत रहते थे और उनके साथ जुड़ने के बाद उस मार्ग में चलते थे जो कि एक पथ हुआ करता था सिर्फ जोड़ने का। चन्ना और उनकी पत्नी भी, उनके बच्चे भी जो काफ़ी बड़े हो गए थे, उनके साथ मिलकर ध्यान किया करते थे उस सभा में। यशोधरा जी हमेशा चन्ना के बारे में कहती थीं कि चन्ना उनके सबसे स्थिर और महान आध्यात्मिक मित्र हैं। यशोधरा यशोधरा जी के शिक्षण ज़्यादा से ज़्यादा सरल हुआ करता था, लेकिन दृढ़ता के साथ रहता था और शक्तिशाली था। यशोधरा जी और चन्ना दोनों जन राजा शुद्धोधन की मृत्यु तक साथ में रहते थे। किसा गौतमी और एक भिक्षुणी वापस फिर चली जाती हैं बुद्ध के संग में जुड़ने के लिए। यशोधरा जी के साथ बस नायला रह जाती है और यूँ ही बहुत साल गुजर जाता है। किसा गौतमी को ये समाचार मिलता है कि यशोधरा जी अब नहीं रही, वे मृत्यु को प्राप्त हो चुकी हैं। किसा गौतमी वापस महल में आती हैं और चन्ना से पूछती हैं, बात करती हैं। चन्ना शारीरिक रूप से बहुत ही कमज़ोर हो चुके थे, बूढ़े हो गए थे, झुक गए थे पहले से कहीं ज़्यादा, लेकिन अभी भी बहुत ही मजबूत थे आत्मा के रूप में। चन्ना की आँखें ने सब कुछ देखा था, हर पीड़ा को देखा था, लेकिन फिर भी उस उम्र में भी आशावादी थे, आनंदित थे एक बच्चे की तरह। चन्ना कहते हैं, यशोधरा जी यहाँ बहुत शांत हो चुकी थी, नायला के साथ रहती थी और अपने शिक्षण को सभी को देती थी, जागरूकता की मार्ग पे सभी को लेके चलती थी और उनके पास जो भी आते थे सब यही सीखते थे और ध्यान करते थे। यशोधरा जी अपनी प्रतिक्रिया व्यक्त करती थीं जब उन्हें दूसरे समुदाय में जाना पड़ता था, जहाँ कला हुआ कर, करता था, अशांत रहते थे सब। वे अपने ज्ञान को देती थी, अपनी बुद्धि से सभी को शांत करती थी और सारी तरह चारों ओर शांति व्यवस्था कायम करती थी, एक घेरे में रहकर ध्यान के जरिए सभी के साथ जुड़ने के बाद। चन्ना बहुत ध्यान से सोचते हैं और कहते हैं, इन कुछ सालों में यशोधरा जी की सबसे खूबसूरत बात ये थी कि उनको सुनने की गहराई सागर की तरह बढ़ गई थी, गहरा हो गया था और इतना विस्तार हो गया था मानो गंगा जैसे मैदानी इलाकों में फैलती है। वैसे ही आकाश की तरह पूरा विस्तार हो चुका था। यशोधरा जी उनको बहुत ही ध्यान से सुनती थी, हर किसी को, हर किसी के दुख को सुनती थी, चाहे वो किसी का प्यार का हो या किसी के खोने का हो। सभी के मन को शांत करती थी, पूरे गहराई से सभी को सुनती थी, समझती थी। यशोधरा जी अपने शिक्षण यानी अपनी अंतिम अभ्यास को मान्यता देती हैं। सही सुनना या ज्ञानपूर्ण हो के सुनना। यशोधरा जी मानती थी कि उनका शांत होके, चुप होके ध्यान अभ्यास बुद्ध ने सिखाया है, उन्हीं के साथ उन्होंने सीखा है। उनके सुखद अनुभव उन्हीं के साथ हुआ है। पारंपरिक शुरुआत इस ध्यान का, सुनने का, बार बार पुण्यता में आना, हर समय, हर रिश्ते में, ये उन्होंने बुद्ध से ही सीखा। सुनना अनकही को, भाषण के पीछे की चुप्पी को, वो स्थान जो शब्दों को जन्म देता था, वास्तविक वास्तविकता को शब्दों में भी परे हुआ करता था। सब शब्द उत्पन्न होते थे वो शांति में ही और वापस गायब भी हो जाते थे करुणा के गहरे कुएँ में। ये हमारे अंदर जो भी हमारे चारों ओर रहता है, सिर्फ हम सबके बीच में जो रहता है, पूरे ब्रह्मांड में रहता है। और ये ब्रह्मांड में क्या रहता है? सिर्फ प्यार, प्रेम और कुछ भी नहीं। और प्रेम के ही धर्म को उन्होंने अपनाया। चन्ना अपने शिक्षण को धीरे धीरे सभी में फैलाते हैं जो उन्होंने यशोधरा जी से लिया। फिर चन्ना अपने सिर को धीरे से हिलाते हैं और बहुत बार कृतज्ञता में, आभार में यशोधरा जी के लिए प्रकट करते हैं। किसा गौतमी कहती हैं, हम सब एक साथ मिल के ब्रह्मांड के केंद्र में अदृश्य धागे को बुनेंगे जो हमने सीखा है और जो हमें जोड़ा है। एक संगत, एक साथ मिलके इस सृष्टि की गहराई को देना है, इस जीवन में लाना है। यशोधरा जी के अंदर एक गहरा विश्वास था और महसूस किया उन्होंने अपने जागरूकता के मार्ग को और सभी के साथ साझा भी किया, सभी के साथ जोड़ा भी। एक ज्ञान स्थिरता का, शांति का। चन्ना फिर कहते हैं, जैसे जैसे उनकी उम्र बढ़ती जा रही थी, उनकी देखभाल उनकी पत्नी और उनके नाती पोता सब मिलके किया करते थे। उन्हें बच्चों के साथ रहना बहुत ही अच्छा लगता था।
घर पे ही, क्योंकि वहाँ कोई भी उन्हें नहीं जानता था कि वे एक राजकुमारी थी। चन्ना कहते हैं, हम सबको उनके साथ रहना, उनका ख्याल रखना बहुत ही अच्छा लगता था, वैसे ही जैसे राजा शुद्धोधन का रखा करते थे। हमारे पूरे दिल में प्यार ही रहा करता था यशोधरा जी के लिए। और जब वो अपना देह त्यागती हैं, सभी थोड़े तकलीफ़ में रहते हैं, लेकिन बहुत शांत रहते हैं। फिर चन्ना चुप हो जाते हैं और उनके आँखों से आँसू बहते जा रही थी और धीरे से कहते हैं, यशोधरा जी फिर कभी भी अपने बेटे राहुल और सिद्धार्थ को नहीं देखी। यशोधरा जी देह त्यागने से पहले उन्हें भी भविष्यवाणी एक देखी और ऐसा लग रहा था कि चन्ना भी उनके साथ उस भविष्यवाणी को देख रहे हैं। चन्ना चौंक जाते हैं, उनकी आँखों में एक चमक आ जाती है, मानो वे भी वहीं पे वो भविष्य को देख रहे हों। यशोधरा जी की भविष्यवाणी थी कि जो बीज हमने सींचा है एक साथ एक साझा मार्ग पे चलने का, अभी वो पूरा नहीं हुआ है, वो पक्का नहीं क्षण आया है, ये पका हुआ क्षण आएगा। जो बीज डाला है अभी पूरी तरह से फूल नहीं बना है, वो फूला नहीं है, लेकिन वो समय ज़रूर आएगा। ये नहीं जानती कब, लेकिन ये हमारा लगाया हुआ बीज तैयार होके अंकुरित होगा, कली आएगी और ज़रूर खिलेगी और वो समय ज़रूर आएगा। और किस्सा गौतमी कहती हैं, उनकी भी जीवन अब जल्दी ही समाप्त होने वाली है और इसीलिए वे यशोधरा जी की कहानी को, उनके शिक्षण को आगे सुनाएँगी और सभी को सुनाती हैं, क्योंकि ये कहानी कहीं लुप्त ना हो जाए और वे सभी को इस कहानी को सुनाती हैं। इसीलिए इसे सुनना है, याद करना है और आगे बढ़ाना है, सभी को बताना है। और इसी के साथ ये Buddha's wife की आखिरी अध्याय यहीं समाप्त होती है दोस्तों। नमस्कार।